चलिए अब देखते हैं chapter 4, Moving Charges and Magnetism. देखिए चैप्टर 1 और 2 में हमने स्टेडी चार्ज देखा, फिर चैप्टर 3 में हमने मूविंग चार्ज लिया और मूविंग चार्ज से प्रोड्यूस होने वाला करंट और उसकी दूसरी डेफिनेशंस हमने देखी, और साथ ही, अ, चार्ज जब मूव होता है यानी कि करंट प्रोड्यूस होता है तब जो हीटिंग इफेक्ट आती है वो हमने देखी। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि चार्ज जब मूव करता है तब जो उसकी मैग्नेटिक इफेक्ट आती है वो किस तरह से होती है, उसके इक्वेशंस क्या है वगैरह। अब देखिए इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म ये दोनों वैसे तो आज से 2000 साल पहले फाइंड कर लिए गए थे, लेकिन ये दोनों इंटर रिलेटेड है, ये 200 साल पहले ही पता चला 1820 में। जी हाँ, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म ये दोनों बहुत ही इंटर रिलेटेड है, लेकिन इसके बारे में पता चला 1820 में, और वो भी कैसे पता चला ये समझिए। एक डैनिश फिजिसिस्ट जिनका नाम था हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड, ये नाम आपने कभी सुना होगा 8 या 9 स्टैंडर्ड में। तो ये हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड 1820 में एक लेक्चर में एक्सपेरिमेंट का डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे और इस दौरान उन्होंने देखा कि जब भी स्ट्रेट वायर में से करंट पास होता है तो उसके पास रखी हुई मैग्नेटिक नीडल जो है या फिर मैग्नेटिक कंपास की जो नीडल है उसमें डिफ्लेक्शन होता है। देखिए ये बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट है, मैं आपको दिखाता हूँ, इवन आप भी ये कर सकते हो। ये है एक वायर, स्ट्रेट वायर, और इसमें से अभी करंट आई पास हो रहा है। अगर आप इसके पास एक मैग्नेटिक कंपास रख दो, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, ये है एक मैग्नेटिक कंपास। इस तरह से अगर आप एक मैग्नेटिक कंपास रख देते हो और नॉर्मली सपोज कि इस मैग्नेटिक कंपास में जो नीडल है वो नीडल अभी इस तरह से रखी हुई है, ठीक है, अभी करंट पास नहीं हो रहा, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि करंट पास नहीं हो रहा। अब जब आप इसमें से करंट पास करोगे तो ये जो नीडल है वो डिफ्लेक्ट होके ऐसे इस तरह से अरेंज हो जाएगी, यानी कि ये जो नीडल है वो ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएगी, इस तरफ 90 डिग्री डिफ्लेक्ट हो जाएगी। और देखने की बात है कि ये नीडल इस वायर के यानी कि इस करंट की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में अरेंज होगी। ये करंट की डायरेक्शन है और ये नीडल इस तरफ अरेंज हो जाएगी। तो ये एक्सपेरिमेंट ये हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड ने देखा। तो इसमें ये जो नीडल है वो क्यों हिल रही है भाई? आप तो करंट पास कर रहे हो तो ये नीडल क्यों हिल रही है? इसका मतलब ये हुआ कि दरअसल करंट पास करने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होना चाहिए और वो जो फील्ड है वो ही इसी नीडल को हिला रहा है, डिफ्लेक्ट कर रहा है। चलिए इसके बारे में आगे समझते हैं।
अब देखिए, इसके बाद ऑस्टेड ने इस फिनोमिना पे और भी वर्क किया और उसने एक एक्सपेरिमेंट ये भी किया। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि ये एक डॉट मैंने किया है, ये दरअसल डॉट नहीं है लेकिन ये करंट कैरिंग वायर है जो कि करंट लेके बाहर की ओर आ रहा है। समझिए, इस बोर्ड के परपेंडिकुलर और बाहर की ओर करंट आ रहा है, इसलिए यहाँ पे ये जो दिख रहा है वो आपको सिर्फ वायर का क्रॉस सेक्शनल दिख रहा है। ठीक है, ये वायर का क्रॉस सेक्शन है और करंट इस बोर्ड में से बाहर की ओर आ रहा है। अब इस हाल में इस वायर में से करंट पास करके ऑस्टेड ने इसके आसपास नीडल रख के देखी तो उसने देखा कि नीडल इस तरह से वायर के आसपास टेंजेंशियल डायरेक्शन में किसी सर्कल को फॉलो करते हुए अरेंज हो जाती है, इस तरह से, जैसे कि ये कोई सर्कल बना रही हो, इस तरह से नीडल हर एक जगह पे अरेंज होती है। मीन्स उसने इस कंपास को अलग-अलग जगह पे रखा, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे रखा, तो हर एक में जो नीडल की ओरिएंटेशन है वो आप देख पा रहे हो कि एक तरह से सर्कल बना रही है जिसका सेंटर जो है वो वायर है। इस तरह से नीडल अरेंज हो रही है। इतना ही नहीं, अगर आप करंट की डायरेक्शन चेंज कर दो तो नीडल की जो डायरेक्शन है वो भी अपोजिट हो जाती है, चेंज हो जाती है। साथ ही साथ हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड ने ये भी देखा कि अगर करंट ज़्यादा रखा जाए, अगर इस वायर में से जो करंट पास कर रहे हैं वो करंट ज़्यादा रखा जाए तो इन नीडल का डिफ्लेक्शन जल्दी से अरेंज हो जाता है, इस तरह से अरेंज हो जाता है, मीन्स कि डिफ्लेक्शन ज़्यादा होता है। कहने का मतलब है कि अगर नीडल किसी और डायरेक्शन में हो और आप इसमें से करंट कम पास करो तो नीडल इस तरफ ओरिएंट होने की कोशिश करती है। मीन्स कि हो सकता है कि वो थोड़ी सी इस तरफ रह जाए, क्रॉस में रह जाए, पूरी इस तरफ ओरिएंटेशन ना हो पाए। लेकिन अगर आप करंट ज़्यादा पास करते हो तो नीडल जल्दी से ओरिएंट हो जाती है, मीन्स कि उसका डिफ्लेक्शन ज़्यादा होता है। ठीक है, इतना ही नहीं, अगर आप इस नीडल को वायर के क्लोज अरेंज करते हो, वायर से नज़दीक कहीं पे अरेंज करते हो, तो भी नीडल का डिफ्लेक्शन जो है वो ज़्यादा होता है। तो याद रहे इसका मतलब क्या हो रहा है। इसका मतलब ये हो रहा है कि अगर आप करंट ज़्यादा पास कर रहे हो तो भी जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो ज़्यादा होता है, और या फिर आप इस वायर के क्लोज होते हो तो भी जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो ज़्यादा होता है। अच्छा, अगर आप इस वायर के आसपास अगर आप आयन फिलिंग्स स्प्रिंकल कर दे, आप इसके ऊपर ऐसे आयन फिलिंग्स स्प्रिंकल कर दे, तो ये आयन फिलिंग्स जो है एक तरह से सर्कल्स बना लेगी, इस तरह से सर्कल्स बना लेगी। ऐसा सर्कल जिसका सेंटर जो है वो ये वायर होगा, राइट। अब इन सारे एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट से ऑस्टेड ने ये कंक्लूड किया कि जो मूविंग चार्ज है या फिर करंट है वो मैग्नेटिक फील्ड अपने आसपास प्रोड्यूस करता है। देखिए, Oersted concluded that moving charges और currents produced a magnetic field in the surrounding space. ये था हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड का कंक्लूजन। आज आपको ये नया नहीं लग रहा होगा, लेकिन आप बात सोचिए 1820 के आसपास की, तब किसी को पता भी नहीं था कि करंट पास होने से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है। और ये रिजल्ट जो मिल गया, इससे सभी साइंटिस्ट बड़े बड़े खुश हो गए, क्योंकि ये वो टाइम था जब मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड के बीच में या फिर मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रिसिटी के बीच में कोई भी रिलेशन है ऐसा किसी ने सोचा भी नहीं था। इन दोनों को बिल्कुल अलग एंटिटी यानी कि बिल्कुल अलग फिजिकल क्वांटिटी माना जाता था, और जबकि इस रिजल्ट से, इस एक्सपेरिमेंट से इन दोनों के बीच में रिलेशन है ऐसा पता चला। इतना ही नहीं, इसके बाद तो इस फिनोमिना पे इंटेंस एक्सपेरिमेंट हुए, मीन्स कि डीप एक्सपेरिमेंट्स किए गए इसको समझने के लिए। और 1864 में एक ऐसा लॉ बनाया गया जो कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म को यूनिफाइड करता है, यानी कि ये लॉ इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म एक दूसरे के ही दो पहलू है ऐसा प्रूव करता है, ये दोनों एक दूसरे से अलग है ही नहीं ऐसा प्रूव करता है। और ये लॉ दिया गया था 1864 में और इसको फॉर्मुलेट किया गया था साइंटिस्ट जेम्स मैक्सवेल के द्वारा। देखिए, ये 1864 में जेम्स मैक्सवेल ने ये लॉ दिया था। इतना ही नहीं, जेम्स मैक्सवेल ने ये भी फाइंड किया कि जिसको हम लाइट के तौर पे जानते हैं वो दरअसल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से बनी हुई है। सोचिए आप कहां से कहां तक बात आ गई। लाइट जिसको हम रे मानते थे उस वक्त तक, वहां पे जेम्स मैक्सवेल ने ये बताया कि ये लाइट दरअसल वेव है, इतना ही नहीं है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, यानी कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म दोनों शामिल है। इवन रेडियो वेव्स जो है वो भी हर्ट्ज ने डिस्कवर किए और उसको प्रोड्यूस भी किया जेसी बॉस ने और एक दूसरे साइंटिस्ट जी मार्कोनी ने। और कब किया? नाइनटीन सेंचुरी के एंड में। सुनिए आप, रेडियो वेव्स, देखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो है उसमें बहुत सारे वेव्स इंक्लूड हो जाते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में लाइट भी आ जाती है, रेडियो वेव भी आ जाती है, एक्सरे भी आ जाते हैं, गैमा रेज भी आ जाते हैं, इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट, बहुत सारे वेव्स, इन सभी को इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही कहा जाता है। मीन्स कि ये वेव्स है जो कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के कॉम्बिनेशन से बने हुए हैं, ठीक है। तो एक तरफ लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ये पता चल गया, और फिर हर्ट्ज ने डिस्कवर किए रेडियो वेव्स जो कि प्रोड्यूस किए जेसी बॉस ने और मार्कोनी ने। हर्ट्ज ने इसको डिस्कवर किया सिर्फ और इसको प्रोड्यूस करके बताया जेसी बॉस और मार्कोनी ने। जेसी बॉस इंडियन साइंटिस्ट थे और इन्होंने और मार्कोनी ने नाइनटीन सेंचुरी में इसको प्रोड्यूस करके भी दिखा दिया। एक और रिमार्केबल साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस जो है वो ट्वेंटी सेंचुरी में देखने को मिली, जब हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को अच्छे से समझ लिया था, और ये था invention of devices for production, amplification, transmission and detection of electromagnetic waves. सुनिए, ट्वेंटी सेंचुरी में इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रोड्यूस करने की, उसे एम्पलीफाई करने की, उसे ट्रांसमिट करने की और उसे डिटेक्ट करने की जो टेक्नोलॉजी है वो इन्वेंट हो चुकी थी। और इस वजह से आज हमारे पास मोबाइल है, आज हमारे पास वाईफाई है, आज हमारे पास वायरलेस है, आज हमारे पास ब्लूटूथ है, एनएफसी है, बहुत सारी अलग-अलग टेक्निक्स हैं जो कि बेसिकली इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से ही चलती है। और इसमें बेसिकली या तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को प्रोड्यूस किया जाता है या कहीं पे उसको एम्पलीफाई किया जाता है, कहीं पे उसको ट्रांसमिट किया जाता है और कहीं पे उसको डिटेक्ट किया जाता है। तो ये सारी जो चीज़ें आज हम यूज़ कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें दरअसल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की वजह से हैं, और कहें तो हर्ट्ज, जेसी बॉस, मार्कोनी और ऑब्वियसली हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड की वजह से हैं। अच्छा, जरा ये फिगर देख लीजिए। वैसे तो इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि ये जो दो फिगर है इसमें यहाँ पे करंट कैरिंग वायर है जो कि करंट बाहर की ओर ला रहा है, ऊपर की ओर ला रहा है, इस बोर्ड के परपेंडिकुलर और ऊपर की ओर ला रहा है। इस हाल में आप देख रहे हो कि ये जो मैग्नेटिक नीडल है वो इस तरफ अरेंज हुई है। मैं यहाँ पे इसकी डायरेक्शन जरा दिखा देता हूँ। देखिए, ये है नॉर्थ और ये है साउथ। इस तरह से यहाँ पे ये है नॉर्थ और ये है साउथ, राइट। तो आप देख पा रहे हो कि सभी मैग्नेटिक नीडल दरअसल इस डायरेक्शन में ऐसे अरेंज हुई है, ऐसे, राइट। तो जब करंट बाहर की ओर है तब मैग्नेटिक नीडल्स इस तरफ अरेंज हुई है। और ये जो दूसरी फिगर है इसमें ये दिखा रहा है कि करंट कैरिंग वायर करंट ले जा रहा है अंदर की ओर, बोर्ड के परपेंडिकुलर और अंदर की ओर करंट जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे में करंट की डायरेक्शन इस पहली कंडीशन से अपोजिट हो गई। तो देखा गया कि नीडल की डायरेक्शन भी पहली कंडीशन से अपोजिट होगी। अब देखिए, अब ये हो गया है नॉर्थ और ये है साउथ, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब नीडल्स की डायरेक्शन इस तरफ है। अगर नीडल्स की डायरेक्शन इस तरफ है तो इसका मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड भी इस तरफ हो गया। तो ये दोनों फिगर दिखा रही कि अगर करंट उल्टा कर दो, अगर करंट आप ऐसे बाहर की ओर रखते हो तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे प्रोड्यूस होता है एंटी क्लॉकवाइज, और अगर आप करंट की डायरेक्शन अंदर की ओर रखते हो तो मैग्नेटिक फील्ड ऐसे प्रोड्यूस होता है क्लॉकवाइज। और ये जो फिगर है ये समझा रही है कि अगर आप करंट कैरिंग वायर के आसपास, ये करंट कैरिंग वायर है जो कि बोर्ड के परपेंडिकुलर है, बाहर की ओर है, उसके आसपास अगर आप आयन फिलिंग स्प्रिंकल कर दीजिए तो वो इस तरह से सर्कल्स बनाती हुई अरेंज हो जाएगी। आप देख रहे हो कि इस तरह से ये छोटे से लेके बड़े-बड़े सर्कल्स बना रही है, इस तरह से ये आयन फिलिंग्स अरेंज हो जाएगी। ये भी प्रूफ है कि इसके आसपास, इस करंट कैरिंग वायर के आसपास हर एक जगह पे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है और वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो है वो सर्कुलर है, ठीक है। एक बात याद रहे कि इन सभी एक्सपेरिमेंट में जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो सफिशिएंटली लार्ज है, किसकी कंपैरिजन में? मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ की कंपैरिजन में। देखिए मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ तो हर एक जगह पे मौजूद ही है, राइट। तो ऑब्वियसली अगर आप करंट से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हो तो वो मैग्नेटिक फील्ड अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से काफी ज्यादा होना चाहिए, तभी आपको ऐसी इवन फिगर्स या फिर कहूं कि इस तरह से इवन अरेंजमेंट देखने को मिलेगी। अगर ये जो मैग्नेटिक फील्ड आपने करंट कैरिंग वायर से जो प्रोड्यूस किया वो मैग्नेटिक फील्ड अगर पुअर हुआ तो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड दरअसल उसको इफेक्ट करेगा और इस तरह की अरेंजमेंट या फिर ये जो फाइलिंग्स ऐसे बिल्कुल सर्कुलर दिख रही है ऐसी अरेंजमेंट हो नहीं पाएगी। ये बात आप याद रखना। चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये है हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड की तस्वीर, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। इस चैप्टर में हम ये देखेंगे कि किस तरह से मैग्नेटिक फील्ड जो है वो मूविंग चार्ज जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स हो गया, प्रोटॉन हो गया, इसको इफेक्ट करते हैं। जी हाँ, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो मूविंग चार्ज को इफेक्ट करते हैं, स्टेडी चार्ज को नहीं करते हैं। अगर स्टेडी चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में रखो तो उसको कोई फोर्स नहीं लगता, लेकिन अगर मूविंग चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में रखो तो उसको फोर्स लगता है। इतना ही नहीं, ये magnetic field current carrying wire को भी इफेक्ट करता है, ये भी हम पढ़ेंगे। इसके लिए पूरा एक लॉ है जिसको कहते हैं एम्पियर्स लॉ, ये भी हम इसमें पढ़ेंगे। और ऑब्वियसली साथ ही साथ ये भी हम इसमें लर्न करेंगे कि करंट से मैग्नेटिक फील्ड कैसे प्रोड्यूस होता है और कितना प्रोड्यूस होता है।
इसके बाद हम ये भी देखेंगे कि पार्टिकल्स, छोटे पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत ही हाई एनर्जी तक साइक्लोट्रॉन में एक्सलेट किए जाते हैं। साइक्लोट्रॉन एक डिवाइस का नाम है जिसके अंदर चार्ज पार्टिकल को बहुत ही हाई एनर्जी के साथ एक्सलेट किया जा सकता है, यानी कि उसकी वेलोसिटी ट्रेमेंडसली हाई वैल्यू तक बढ़ाई जा सकती है। और इस चैप्टर में हम ये भी पढ़ेंगे कि किस तरह से करंट और वोल्टेजेस को गैल्वेनोमीटर की मदद से डिटेक्ट किया जा सकता है, यानी कि किस तरह से उसको मेजर किया जाता है। अच्छा, इसके साथ ये भी समझ लीजिए कि इस चैप्टर में और इसके बाद के चैप्टर्स में जहाँ जहाँ भी इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, मैग्नेटिक फील्ड आएगा या फिर करंट कैरिंग वायर आएगा, तो उसमें अगर हम कहीं पे इस तरह का सिंबल करते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो करंट कैरिंग वायर या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड या फिर मैग्नेटिक फील्ड बाहर की ओर आ रहा है और इस बोर्ड के परपेंडिकुलर है। मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर इस तरह से इस तरह से सिंबल किया हुआ है तो आपको समझना है कि करंट या फिर इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड जो भी वहां पे है वो इस बोर्ड के परपेंडिकुलर और बाहर की ओर आ रहा है। अगर सिंबल इस तरह से किया हुआ है कहीं पे तो आपको समझना है कि इसमें करंट या फिर कहें कि मैग्नेटिक फील्ड या फिर कहें कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो भी वहां पे प्रेजेंट है वो इस बोर्ड के परपेंडिकुलर है और अंदर की ओर जा रहा है। ये बाहर की ओर आ रहा है और ये जो है वो अंदर की ओर आ रहा है। देखिए यहाँ पे हमने वही सिंबल यूज किए थे। यहाँ पे ये जो डॉट है इसका मतलब है कि ये करंट कैरिंग वायर है और करंट बाहर आ रहा है। यहाँ पे हमने ये क्रॉस किया था, इसका मतलब है कि ये करंट कैरिंग वायर है लेकिन करंट अंदर की ओर जा रहा है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैग्नेटिक फोर्स के बारे में समझते हैं। मैग्नेटिक फोर्स, इसमें पहले हम समझेंगे कि Sources और Fields, मैग्नेटिक फोर्स के Sources और Fields क्या हैं। अब देखिए मैग्नेटिक फील्ड इसको वेक्टर बी से दिखाया जाता है। ये जो सिंबल यहाँ पे लिखा है वो दरअसल है वेक्टर बी। मैग्नेटिक फील्ड के लिए यूज किया जाता है वेक्टर बी। अब वेक्टर बी के बारे में हम समझे उससे पहले हम इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि वेक्टर ई के बारे में पहले समझ लेते हैं। यह भी याद रखिए कि ये दरअसल वेक्टर ई है, राइट। तो इसके बारे में हम समझ लेते हैं, यानी कि वैसे तो हमें पता ही है लेकिन इसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं। देखिए आपको पता है कि अगर कोई चार्ज कैपिटल क्यू है तो वो सोर्स की तरह बिहेव करता है और वो अपने आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। और ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वेक्टर ई, इसको आप डिस्प्ले कर सकते हो इस इक्वेशन से। चार्ज क्यू से जो इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है उसको आप दिखा सकते हो इस इक्वेशन से, E is equal to Q upon four pi epsilon zero R square, right.
यहाँ पे लास्ट में एक यूनिट वेक्टर भी आएगा कैरेट आर. ये लोग भूल गए लगते हैं, लेकिन दरअसल यूनिट वेक्टर आएगा कैरेट आर, क्योंकि ये जो लेफ्ट साइड है वो ई यानी कि दरअसल वेक्टर ई है, तो vector E is equal to Q upon four pi epsilon zero R square caret R, इस तरह से आएगा। अच्छा, इसमें जो कैरेट आर है, ये कैरेट आर दरअसल यूनिट वेक्टर है। किस डायरेक्शन में? It is along the direction R and the electric field E is a vector field. देखिए, ये unit vector obviously position vector R की डायरेक्शन में ही होगा, और ये यूनिट वेक्टर आप कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन में भी होगा। तो इस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो वेक्टर क्वांटिटी है, ये हमें वैसे भी पता है, यहाँ पे सिर्फ एक बार रिपीट कर रहे हैं। अच्छा, अगर कोई चार्ज स्मॉल क्यू आप इस इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हो, अगर आप charge small Q electric field E में रख देते हो तो उसको लगता है force F is equal to Q E, और यहाँ पे आप ई का जो इक्वेशन है वो डाल दो तो ये बन जाता है पूरा इक्वेशन क्यू कैपिटल क्यू, ये unit vector caret R upon four pi epsilon zero R square. तो इस तरह से आपको फोर्स मिल जाता है। ये फोर्स क्या है कि पहले तो ये कि कैपिटल क्यू की वजह से ये इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ और इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से ये फोर्स प्रोड्यूस हुआ, तो इस फोर्स का ये इक्वेशन है। अच्छा, हमने चैप्टर वन में ये भी समझा कि इलेक्ट्रिक फील्ड एक आर्टिफैक्ट नहीं है, मीन्स कि एक सिर्फ एजम्पशन नहीं है, but it is having a physical role also. इसका एक रोल है, राइट। ये एनर्जी कन्वे कर सकता है, ये मोमेंटम दे सकता है। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो एनर्जी भी ट्रांसफर कर देता है, ये मोमेंटम भी दे सकता है। And it is not established instantaneously but it takes some finite time to propagate. देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में ये भी एक कॉन्सेप्ट आप क्लियर रखिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड कहीं भी इंस्टेंटेनियसली प्रोड्यूस नहीं हो जाता। ऐसा नहीं होता है कि आप चार्ज लाए और इंस्टेंटली वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाता है, नहीं, वो भी प्रोपोगेट करता है, उसको भी टाइम लगता है। हाँ, लेकिन ये जो प्रोपोगेशन का टाइम है वो बहुत कम होता है, क्योंकि प्रोपोगेशन की जो स्पीड है, इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रोपोगेट होने की जो स्पीड है वो स्पीड ऑफ लाइट जितनी है। इस वजह से वो जल्दी से स्प्रेड हो जाता है, जल्दी से आ, हर एक जगह पे अपीयर हो जाता है। इसलिए हमें ऐसा लगता नहीं कि इसमें टाइम लगा है, बट दरअसल इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोपोगेट होने में टाइम लगता है।
इसके अलावा ये जो फील्ड का कॉन्सेप्ट है, इलेक्ट्रिक फील्ड का जो कॉन्सेप्ट है वो दरअसल फैराडे ने दिया था और इसको इनकॉर्पोरेटेड किया मैक्सवेल ने, यानी कि इसको मिलाया मैक्सवेल ने, किसमें? Unification of electricity and magnetism में। यानी कि फैराडे ने दरअसल फील्ड का कॉन्सेप्ट दिया और मैक्सवेल ने इसको, अ, इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के यूनिफिकेशन को समझाने के लिए इस थियरी का, इस फील्ड की थियरी का यूज कर लिया। In addition to depending on each point in space, it can also vary with time, that is it is be a function of time. देखिए ये इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो टाइम का फंक्शन भी है और स्पेस का फंक्शन भी है, यानी कि स्पेस बदलने के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड कम होता है। ये तो आपको पता ही है कि जैसे जैसे आप दूर जाते हो वैसे वैसे इलेक्ट्रिक फील्ड या तो कम होता है या तो बढ़ता है, ठीक है। अगर आप चार्ज के क्लोज जा रहे हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा, अगर आप चार्ज से दूर जा रहे हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड कम होगा। लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड टाइम के साथ भी बदलता है, राइट। और यही प्रॉपर्टी मैग्नेटिक फील्ड की भी है, ये स्पेस के साथ भी बदलता है और टाइम के साथ भी बदलता है। वैसे हमारे इस चैप्टर के डिस्कशन में हम ऐसा मान के चलेंगे कि field do not change with time. हम इस पूरे चैप्टर में फील्ड जो है वो टाइम के साथ बदलता नहीं है, ऐसा मान के ही पूरे इक्वेशंस वगैरह डिराइव करेंगे। इसके अलावा चैप्टर वन में आपने ये भी देखा है कि किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो एक या एक से ज़्यादा चार्जेस की वजह से प्रोड्यूस हो सकता है, और अगर वहाँ पे ज़्यादा चार्जेस है तो किसी भी पॉइंट पे ये फील्ड्स का एडिशन होता है, लेकिन वेक्टर एडिशन होता है। और आपको पता है चैप्टर वन में ये पढ़ा है कि इस प्रिंसिपल को कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, यानी कि किसी एक पॉइंट के ऊपर बहुत सारे चार्जेस का इलेक्ट्रिक फील्ड का वेक्टर एडिशन होता है, इसको कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। और साथ ही साथ ये भी पता है कि एक बार अगर कहीं पे किसी एक पॉइंट पे आपको इलेक्ट्रिक फील्ड कितना ये पता चल जाए तो वहाँ पे किसी भी टेस्ट चार्ज के ऊपर कितना फोर्स लगेगा वो आप ऑब्वियसली कैलकुलेट कर पाते हो। आपको सिर्फ चाहिए F is equal to Q E equation. अगर आपको किसी भी जगह पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई पता है तो वहाँ पे टेस्ट चार्ज क्यू रखने से उसको कितना फोर्स लगेगा वो बिल्कुल आसानी से मिल जाता है, F is equal to Q E, right. ये सारी जो बातें थी वो इलेक्ट्रिक फील्ड और चार्ज के बारे में थी, राइट।
अब यही सारी प्रॉपर्टीज, ऑलमोस्ट सारी प्रॉपर्टीज मैग्नेटिक फील्ड को भी अप्लाई होती है। सिर्फ फर्क इतना है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो प्रोड्यूस होता है वो स्टेटिक चार्ज से प्रोड्यूस होता है, स्टेटिक चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होता है, और मूविंग चार्ज से या फिर कहें कि करंट से जो प्रोड्यूस होता है वो है मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड को ऐसे वेक्टर बी आर से दिखाया जाता है। वेक्टर बी आर का मतलब it is a magnetic field at a position vector vector R, ठीक है। और याद रहे कि ये ऑब्वियसली वेक्टर फील्ड है, ठीक है। मैग्नेटिक फील्ड एक वेक्टर फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड भी वेक्टर फील्ड है, इसी तरह से मैग्नेटिक फील्ड भी एक वेक्टर फील्ड है। इतना ही नहीं, बहुत सारी प्रॉपर्टीज इलेक्ट्रिक फील्ड की और मैग्नेटिक फील्ड की आइडेंटिकल है। जैसे कि, अ, मैग्नेटिक फील्ड भी स्पेस के साथ और टाइम के साथ बदलता है, मीन्स के हर एक स्पेस के पॉइंट पे और हर एक टाइम पे मैग्नेटिक फील्ड भी अलग-अलग होता है। एक्सपेरिमेंटली ये भी प्रूव कर दिया गया है कि इलेक्ट्रिक फील्ड की तरह ही मैग्नेटिक फील्ड भी सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को फॉलो करता है, यानी कि बहुत सारे मैग्नेटिक फील्ड के जो Sources हो उनसे प्रोड्यूस होने वाला मैग्नेटिक फील्ड जो है उसका वेक्टर एडिशन होता है किसी भी एक पॉइंट के ऊपर, जो कि इंडिविजुअल Sources से प्रोड्यूस हो रहे हैं। समझिए आप, किसी भी एक पॉइंट के आसपास अगर इंडिविजुअल Sources है, मैग्नेटिक फील्ड के इंडिविजुअल Sources है like S one, S two, S three and so on, तो इनसे प्रोड्यूस होने वाले जो मैग्नेटिक Fields है, जैसे कि एस वन से प्रोड्यूस हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड बी वन इस तरह से, और एस टू से प्रोड्यूस हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड बी टू इस तरफ, और एस थ्री से प्रोड्यूस हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड बी थ्री इस तरफ, राइट। ये है बी टू और ये है बी थ्री इस तरफ। तो दरअसल ये तीनों मैग्नेटिक फील्ड अगर यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे हैं तो इन तीनों का जो भी रिजल्टेंट आएगा उस रिजल्टेंट जितना मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे दरअसल आपको मिल रहा होगा, और इसको हम कह सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड बी। ये मैग्नेटिक फील्ड जो है इन तीनों के वेक्टर एडिशन जितना होगा। आपको ये बिल्कुल नया नहीं लग रहा होगा क्योंकि आपने ये सब कुछ मैग्नेटिक फील्ड के लिए तो ऑलरेडी प्रूव किया हुआ है। और इसी को कहते हैं सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, कि किसी भी एक पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है वो सभी Sources के इंडिविजुअल मैग्नेटिक फील्ड के वेक्टर सम जितना ही होता है।
तो ये थी बात Magnetism के बारे में, Magnetism और इलेक्ट्रिसिटी के इंटर रिलेशन के बारे में, मैग्नेटिक फोर्स के बारे में और मैग्नेटिक फील्ड के ऊपर लगने वाले सुपरपोजिशन प्रिंसिपल के बारे में। हमने ये भी समझा कि इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रॉपर्टी और मैग्नेटिक फील्ड की प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट आइडेंटिकल है। सिर्फ इतना फर्क है कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो स्टेटिक चार्ज से प्रोड्यूस होता है और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो Moving Charges से यानी कि करंट से प्रोड्यूस होता है। और एक और फर्क है, वो है इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में। इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो क्लोज लूप नहीं बनाता है, जबकि मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्लोज लूप बनाता है। इसके बारे में हम डिटेल में आगे बात करेंगे। अभी आपको मैं बता दूं कि इन टॉपिक्स के क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हो।